तो दोस्तों, आज हम आपके लिए सिर्फ और सिर्फ 9 मिनट में सीधे गैस पर बनने वाला rasmalai फ्लेवर का cake लेकर आए हैं, जो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और हेल्दी है, क्योंकि इसमें ना ही मैदा है और ना ही आटा है। सूजी से बनेगा और बिल्कुल घर की रखी चीज़ों से ही बनेगा। तो चलिए फिर इस नई रेसिपी को देख लेते हैं। तो दोस्तों, सबसे पहले हमें cake का बैटर बनाना है। तो मैंने यहाँ पर आधा कप पीसी हुई शक्कर ली है। इसमें आधा कप हमें दही डालना है, लेकिन दही ज़्यादा खट्टा और ज़्यादा पतला मत डालिए। साथ ही वन फोर्थ कप हमने रिफाइंड ऑयल लिया है। आप यहाँ पर मेल्टेड बटर भी ले सकते हैं। और पहले हमें इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करना है। दोस्तों, दही और जो ऑयल है ना, वो आपस में मिक्स नहीं होता है, तो उसे अच्छे से मिक्स होने तक आपको बीट करना है और उसके बाद ही आपको डालना है सूजी। तो ये देखिए दोस्तों, अच्छे से हमने इसे मिक्स कर लिया है। और अब मैंने यहाँ पर लिया है एक कप बिल्कुल फाइन वाली सूजी। अगर आपके पास मोटी वाली सूजी है तो उसे आप मिक्सर में पहले अच्छा फाइन पाउडर होने तक पीस लीजिए, उसके बाद ही आपको ऐड करना है, वरना cake अच्छा नहीं बनेगा। तो यहाँ पर हमने सूजी डाल दी है और इसमें मैंने थोड़ा सा वेनिला एसेंस भी डाला है, लगभग चार से पाँच ड्रॉप ही डालना है और इसे मिक्स करना है। तो जो हमने दही और जो तेल डाला है ना, उससे ये जो सूजी है मिक्स तो हो जाएगी, लेकिन अच्छे से भीगेगी नहीं। तो इसके लिए हमें थोड़ा सा दूध डालना है। तो मैंने यहाँ पर वन फोर्थ कप गरम वाला दूध लिया है। जी हाँ दोस्तों, गरम दूध डालेंगे तो सूजी बहुत अच्छे से सॉफ्ट हो जाती है, बहुत अच्छे से भीग जाती है, जिससे हमारा जो cake है बहुत ही सॉफ्ट बनता है। लेकिन आपको थोड़ा-थोड़ा करके दूध डालना है, क्योंकि अगर दही थोड़ी भी पतली रहेगी तो दूध आपको इससे कम लग सकता है। तो दूध डालने के बाद इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसे ढक कर रखेंगे पंद्रह मिनट के लिए, तब तक दूसरी तैयारी करेंगे। तो दोस्तों, यहाँ पर मैंने लिया है फ्राई पैन। जी हाँ, आज हम ये पैन में cake बनाएंगे। वैसे मेरे पास दो ओवन है, लेकिन दोस्तों हर घर में ओवन नहीं होता है, तो बहुत आसान तरीके से आज हम ये cake बनाएंगे जो डेजर्ट को भी मात दे देगा। और इसे हमें इसके ऊपर हम रख रहे हैं ओडी इको बेक का ये लाइनर है। यहाँ पर दोस्तों इससे बहुत अच्छा रिजल्ट आता है, cake ज़्यादा ब्राउन नहीं होता है, जलने के चांसेस कम हो जाते हैं और ये बहुत आसानी से निकल जाता है। तो इसके लिए मैंने इसका इस्तेमाल किया है। और साथ ही हमें rasmalai फ्लेवर का मिल्क बनाना है। तो इसके लिए मैंने एक कप मलाई वाला दूध लिया है। दूध के ऊपर की जो मलाई होती है ना, वो थोड़ा सा लेकर एक कप दूध लेना है। इसमें हमने दो से तीन टेबल स्पून मिल्क पाउडर डाला है, ये ऑप्शनल है। वन टेबल स्पून हमें शक्कर डालनी है। साथ ही सेफ्रन वाला दूध, मतलब केसर वाला दूध ज़रूर डालिएगा, क्योंकि ये rasmalai फ्लेवर का आज मिल्क बन रहा है।
थोड़ा सा येलो कलर भी डालेंगे। Rasmalai फ्लेवर का मेरे पास इसेंस है तो मैं ये दो तीन ड्रॉप डालूँगी। अगर आपके पास नहीं है तो आप थोड़ा सा केवड़ा इसेंस भी डाल सकते हैं। वन फोर टी स्पून इलायची का पाउडर डालेंगे और इसे अच्छे से ब्लेंड करेंगे। तो दोस्तों, ये जो Rasmalai फ्लेवर का मिल्क है ना, हमारे cake को बहुत ही शानदार फ्लेवर देगा, जिससे आपको लगेगा आप Rasmalai ही खा रहे हैं। बहुत ही जायकेदार आज का cake बनेगा, रिज़ल्ट ज़बरदस्त है, ट्राई ज़रूर करिएगा। ये मिल्क भी बनकर तैयार हो चुका है दोस्तों। चलिए cake का बैटर देख लेते हैं। तो दोस्तों, जो सूजी है वो अब अच्छे से भीग चुकी है। अगर आपके पास समय ज़्यादा है तो आप आधे घंटे के लिए भी इसे रख सकते हैं। और जैसे ये भीगी है तो आपको, आप देख सकते हैं ये थोड़ी सी थिक हो चुकी है। इसका जो बैटर है थोड़ा सा थिक है। तो अब हमें इसमें ऐड करना है बेकिंग पाउडर। तो मैंने आधा टीस्पून बेकिंग पाउडर लिया है और वन फोर्थ टीस्पून से भी कम, मतलब वन एट टीस्पून हमने सोडा लिया है। इसके ऊपर थोड़ा सा हमें दूध डालना है ताकि ये जो सोडा और बेकिंग पाउडर है अच्छे से cake के अंदर, मतलब बैटर के अंदर मिक्स हो जाए। तो अच्छे से अब हमें इसे मिलाना है और जैसे आप इसमें बेकिंग पाउडर और बेकिंग सोडा डालेंगे ना, तो ये जो cake का बैटर है ना थोड़ा सा फूल जाता है। और इस तरीके से इसे मिलाने के बाद हमें इसे पैन के अंदर डालना है। तो आज का जो cake है ना बहुत हेल्दी है क्योंकि इसमें मैदा बिल्कुल भी नहीं है। सूजी से बनने वाला cake है जो बहुत हेल्दी है और बनेगा भी लाजवाब। तो दोस्तों, इसे डालने के बाद आपको पैन को थोड़ा सा टैप करना है ताकि इवनली स्प्रेड हो जाए। और यहाँ पर मैंने लिया है एक आयरन का तवा, इसे फुल आंच पर पाँच मिनट के लिए गर्म कर लीजिए। और इसके ऊपर आपको ये पैन रखना है और इसे ढक कर इसे धीमी आंच पर सिर्फ और सिर्फ नौ मिनट के लिए रखना है। जी हाँ दोस्तों, नौ मिनट में ही ये cake आपका बनकर तैयार हो जाएगा। और ये देखिए दोस्तों, शानदार तरीके से बना है, बहुत अच्छे से फूल चुका है, पैन पे बना है, जिसे देखकर आप भी चौंक जाएंगे। यकीन मानिए बहुत अच्छा बनता है। और जैसे मैंने इसे चेक किया तो देखिए बहुत अच्छे से ये पक चुका है और इतना ही ज़्यादा ये सॉफ्ट बना है। तो दोस्तों, इसे हमें अब ठंडा करना है, उसके बाद ही निकालना है। तो ये देखिए दोस्तों, अच्छे से ठंडा कर लीजिए, चेक कीजिए, उसके बाद ही आपको साइड के किनारे इसके लूज़ करने हैं। देखिए दोस्तों, ये सूजी से बना हुआ cake है, यहाँ आटा और या मैदा, मैदे से नहीं बना है। तो ठंडा करने के बाद ही आपको इसे अच्छे से निकालना है, वरना ये टूट सकता है क्योंकि ये बहुत ज़्यादा सॉफ्ट होता है। और यहाँ पर मैंने एक प्लेट रखी है और प्लेट के ऊपर इस तरीके से हम फ्लिप करेंगे तो ये cake बहुत आसानी से निकल जाएगा। आप देख सकते हैं इसके उल्टी साइड, मतलब अपोजिट साइड भी कितना अच्छा कलर आया है, ज़्यादा डार्क नहीं हुआ है और ये बहुत ज़्यादा सॉफ्ट भी है। तो दोस्तों, इसे आप ओवन में भी बना सकते हैं। ओवन में, में 180 डिग्री पर आप इसे आठ से नौ मिनट के लिए भी कुक कर सकते हैं।
और देखिए पैन भी क्लीन है, क्लियर है, टूटा नहीं है cake. फिर से हमने इसे पैन के अंदर डाल दिया है और इसे हमें छोटे छोटे होल करने हैं इसके अंदर, क्योंकि इसके अंदर हमें वो सेफ्रन वाला मिल्क डालना है। तो छोटे छोटे होल करेंगे तो ये जो मिल्क है ना पूरे cake के अंदर जाएगा और बिल्कुल रसीला रस भरा ये रस मलाई फ्लेवर का cake बनकर तैयार होगा। दोस्तों ऐसी रेसिपी आपने कभी नहीं देखी होगी, ये मेरे चैनल पर आपको nilu's kitchen चैनल पर ही मिलेगी और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बना था, यकीन मानिए इसे घर पर आप ट्राई ज़रूर कीजिएगा। और अब दूध डालने के बाद हमें इसे एक साइड रखना है और इसके ऊपर हमें व्हिप क्रीम लगानी है जो बिल्कुल रसमलाई फ्लेवर की रहेगी। तो दोस्तों व्हिप क्रीम बनाने के लिए मैंने यहाँ पर व्हिप क्रीम ली है, मैंने एक कप व्हिप क्रीम ली है दोस्तों। इसके अंदर थोड़ा सा रसमलाई फ्लेवर का ये एसेंस डालेंगे, साथ ही थोड़ा सा हमने येलो कलर भी डालना है क्योंकि कलर डालने से ही इसमें अच्छा कलर आएगा, अच्छा लुक आएगा। और इसे अच्छे से बीट कर लेना है। तो अच्छे से लगभग सात से आठ मिनट के लिए इसे बीट कीजिए ताकि जो क्रीम है वो अच्छे से फूल जाए और बिल्कुल इसमें सॉफ्ट पिक्स आने तक इसे आपको बीट करना है। और इस क्रीम को इसके ऊपर लगाना है, मतलब cake के ऊपर लगाना है। तो जितनी हमने की आ, क्रीम बीट की है वो सारी आप डाल दीजिए और अच्छे से इसे फैलाइए। ज़्यादा फिनिशिंग की कोई ज़रूरत नहीं है क्योंकि हमें इसके ऊपर अब काजू, पिस्ता, बादाम या फिर इसमें जो भी आपको डेकोरेशन के लिए डालना है वो डाल सकते हैं। देखिए मैंने टूटी फ्रूटी भी डाली है, ग्रीन कलर की नहीं थी मेरे पास तो मैंने ग्रीन कलर की टूटी फ्रूटी नहीं डाली है, लेकिन पिस्ता अच्छे से डाला है, साथ ही बादाम, रोज़ पेटल्स, ये सारी चीज़ें डाली है। दोस्तों क्रीम लगाने के बाद आप इसे थोड़ी देर रख दीजिए फ्रिज में। मैंने नहीं रखा है, मैं इसे तुरंत काट रही हूँ, लेकिन आप जब इसे फ्रिज में रख कर काटेंगे तो और भी अच्छे से क्रीम इसके ऊपर सेट हो जाती है। तो अब देखिए जैसे मैं काट रही हूँ, आप cake कितना सॉफ्ट है अंदाज़ा लगा सकते हैं देखते ही। और यहाँ पर आपके मन चाहे इसे आप मतलब जो पीसेस है ना वो मन चाहे आकार में काट सकते हैं। मैं थोड़े बड़े-बड़े पीसेस काट रही हूँ ताकि जब हम इसे परोसें ना तो दिखने में उतना ही ज़्यादा लाजवाब लगे। तो दोस्तों हमने इसे कट कर लिया है, चलिए इसे निकाल कर दिखाते हैं। तो ये देखिए दोस्तों, आपको एक अच्छा स्पैचुला ले लेना है फ्लैट वाला और उससे आपको इसे निकालना है। मेरे पास ये डेजर्ट शिफ्टर है तो मैंने इसे इजीली निकाल लिया है और पीसेस कितने परफेक्ट निकले हैं आप देख सकते हैं। सॉरी, यहाँ पर एक पीस है, बहुत अच्छे से निकल चुका है और इसे हमें एक प्लेट में ट्रांसफ़र करना है। तो दोस्तों बहुत बहुत अच्छा बनता है, प्लीज़ एक बार ट्राई कीजिएगा, आपको बहुत पसंद आएगा। और जब आप इसे ट्राई करेंगे ना तो रसमलाई खाना भूल जाएंगे। बहुत ही कम सामान में, बहुत ही कम खर्च में आप इसे घर पर बना सकते हैं।
और सबको बहुत पसंद आएगा। तो दोस्तों आज की ये रेसिपी आपको कैसे लगी मुझे ज़रूर बताइएगा। अच्छी लगी हो तो इसे लाइक और शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलिएगा। ये देखिए कट करने पर भी आप देख सकते हैं बहुत ज़्यादा सॉफ्ट बना है। तो दोस्तों अब मिलते हैं अगली नई वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय दोस्तों।